नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इंग्लिश ग्रामर की, जिसमें हम Adjective स्टार्ट कर चुके हैं विद डिटेल की, उसकी हम थर्ड वीडियो स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसके अंदर हम Possessive Adjective क्या होते हैं इनको हम जानेंगे। और पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की, या इवन मैं कहूँ जिसमें हमने प्रोनाउन कंप्लीट कर लिया है, बेसिक्स कंप्लीट कर लिए हैं और Adjective की ये थर्ड वीडियो आ रही है, इन सब वीडियोस की पीडीएफ जो है वो आप लोगों को इसी चैनल के, मतलब कि जो पीडीएफ के लिए मैंने आपको लिंक प्रोवाइड करवा रखा है टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो उसी चैनल पे आप लोगों को सभी की सभी पीडीएफ वहां पर मिल जाएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसे हमारी एक ट्रिक रहती है या फिर हमने जैसे हमेशा एक पैटर्न बना रखा है स्टार्ट करने का, कि हम सबसे पहले इंट्रोडक्शन देखेंगे। इंट्रोडक्शन किस चीज का, कि भाई हम Adjective पढ़ रहे हैं तो Adjective का इंट्रोडक्शन देखेंगे। क्या होता है adjective? An adjective is a word used to qualify a noun और ए प्रोनाउन। यानी कि Adjective किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताता है। विशेषता किसी भी तरीके की हो सकती है, अच्छी बुरी या किसी की तरफ इशारा करके, इवन कुछ भी वो बता दे। इस विशेषता का मतलब होता है वो कुछ भी बता दे, उसको हम कहेंगे Adjective. आज हम बहुत अच्छे से देखेंगे इस चीज को। अब सवाल ये उठता है कि सर कुछ टाइप होते हैं क्या इस चीज के, यानी कि Adjective के कुछ टाइप होते हैं? बेशक होते हैं। हमने अब तक प्रॉपर Adjective कर लिया है, न्यूमरल Adjective कर लिया है, और आज हम Possessive Adjective करने वाले हैं। और बाकी के जो अलग अलग जो टाइप हैं, आने वाली अलग अलग वीडियो में हम उनको भी कवर कर लेंगे, और हर एक टाइप की एक अलग अलग वीडियो बनाऊंगा ताकि एक ही वीडियो के अंदर आपका सब कुछ होच पोच ना हो जाए, फिर आपको कहीं वहां बोरियत महसूस ना होने लग जाए, वो या आपके लिए ऊपर बर्डन ना बन जाए। आपको जो टाइप समझ में आना हो उसकी अपनी अलग से वीडियो बना के रखूंगा ताकि वो अच्छे से समझ सके। तो आज हम समझने वाले हैं Possessive Adjective. Okay, Possessive Adjective ये क्या होता है, इसका मीनिंग क्या होता है? देखिए, जो Adjective किसी व्यक्ति अथवा वस्तु से संबंध बताते हैं उसे कहते हैं Possessive Adjective. ऐसे पॉसेसिव का मतलब होता है संबंध बताना, यानी किसी के ऊपर अधिकार बताना, उससे किसका क्या रिलेशन है, इसका काम करता है Possessive Adjective. क्लियर? और ये हमने जब Adjective का हमने बेसिक्स किया था तब भी हमने वहां पे जाना था, हमने वहां पर Possessive Adjective या वर्सेस हमने बात करेंगे पॉसेसिव प्रोनाउन, ये हमने बहुत अच्छे से किया था। Possessive Adjective का क्या मतलब होता है, पॉसेसिव प्रोनाउन का क्या मतलब होता है। और इवन जब हमने प्रोनाउन का जब वीडियो हमने देखी थी या जब हम प्रोनाउन कर रहे थे तो वहां पर भी पॉसेसिव प्रोनाउन एक कॉन्सेप्ट आया था, वहां पर भी हमने Possessive Adjective को इंट्रोड्यूस किया था। तो अब तक हमने इसको तीसरी बार अब मिलाकर, मतलब आज की वीडियो को मिलाकर थर्ड टाइम जो है हम इसको रिवाइज करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं पॉसेसिव का क्या मतलब होता है। अब जैसे यहां पर लिखा हुआ एक सेंटेंस, इस सेंटेंस में जाने से पहले मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल दे देता हूं। जैसे कि Possessive Adjective, अब कोई कार बाहर खड़ी है और मैं कहूं ये कार किसकी है, तो आपने कहा ये कार तो मेरी है, my car.
तो ये जो वर्ड आपने लगाया ना इससे पहले, ये जो my car, ये माई जो लगाया, इस कार के ऊपर अधिकार जताने के लिए आ गया, इस कार के ऊपर अधिकार जताने के लिए आ गया, तो इसी वर्ड को हमने कह दिया Possessive Adjective. क्लियर? आज आपको एक और कॉन्सेप्ट भी कराना है, Possessive Adjective यानी कि Adjective vs Determiners, ये क्या होते हैं। काफी सारे बच्चों को कंफ्यूजन रहती है कि Adjective और Determiners में कितना फर्क है, क्या दोनों ही सेम है। वैसे मैं अपनी तरफ से दोनों सेम करवा के चलता हूं, लेकिन आज इस वीडियो में वो आप लोगों को वो चीजें भी क्लियर करवा दूंगा। तो माई हो गया, आवर हो गया, यूअर हो गया, तो इस माई की जगह यूअर लिखा होता, या फिर हीज लिखा होता, या फिर देयर लिखा होता, या फिर क्या हीज हो गया, हर लिखा होता। ये सब चीजें अगर लिखी हुई थी, इनके बाद अगर कार लिखा होता, तो ये सारे वर्ड जो हैं वो क्या कर रहे हैं, वो Possessive Adjective का काम कर रहे हैं, संबंध बता रहे हैं, अधिकार बता रहे हैं उस इस वर्ड के लिए, इस वर्ड के ऊपर। क्लियर हुआ? अब आते हैं इस सेंटेंस के ऊपर। ये मैंने आपको करवा रखा है, अब यहां पर फिर से एक बार रिवीजन हो जाएगी उस चीज की। इस सेंटेंस को देख लेते हैं। जैसे सेंटेंस में लिखा है mine dog is stronger than yours. अब यहां पर इस सेंटेंस को ब्रेक करने की बात करें तो इज ये हो गई आपके सामने मेन वर्ब, स्ट्रोंगर ये हो गया आपके सामने Adjective है, कंपेटिटिव कंपेरेटिव Adjective हमने यूज कर रखा है। स्ट्रोंगर जो है यहां पर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है, देन यहां पर कंजंक्शन है, और यहां पर यूअर जो है वो सब्जेक्ट नंबर दो है। सब्जेक्ट वन कहां है? सब्जेक्ट नंबर वन यहां पर है, ये सब्जेक्ट नंबर वन हो गया, ये सब्जेक्ट नंबर टू हो गया, और इसके बाद जो है इस वर्ब जो है वो अंडरस्टूड है। क्लियर हुआ यहां पर? अब यहां पर बात करते हैं इस वर्ड की, ये माइन क्या कर रहा है यहां पे। अब जरा देखो, ये माइन जो है ये पोसेसिव प्रोनाउन होता है। आपको मैंने एक टेबल कराई थी, माई, माइन, ये जो है Possessive Adjective है, ये पोसेसिव प्रोनाउन है। इनके बीच में डिफरेंस भी करवाया था। डिफरेंस क्या कि भैया my car करो इज इक्वल टू माइन कर दो, तो यानी कि जो पोसेसिव प्रोनाउन जो होता है वो इक्वल होता है Possessive Adjective प्लस में नाउन या नाउन के। क्लियर हुआ? यहां पर लिख देता हूं possessive plus adjective, possessive adjective plus में नाउन, Possessive Adjective प्लस में noun is equal to possessive pronoun. यानी ये अकेला वर्ड, ये अकेला वर्ड इन दो वर्ड्स के बराबर होगा। क्लियर हुआ? तो यहां पर ये तो पोसेसिव, पोसेसिव प्रोनाउन है, अब ये भी आपने पोसेसिव प्रोनाउन ही लगा रखा है। अब पोसेसिव प्रोनाउन लगा रखा है तो आपको पता है कि प्रोनाउन का काम क्या होता है। प्रोनाउन का काम वही होता है जो नाउन का होता है, सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट बनना। अब आप इसको सब्जेक्ट बना नहीं सकते। क्यों नहीं बना सकते? क्योंकि भाई आपके सामने ऑलरेडी एक सब्जेक्ट आया हुआ है, ये रहा डॉग, ये सब्जेक्ट आया हुआ है। क्या सर दो सब्जेक्ट एक साथ नहीं आ सकते? बेशक आ सकते हैं, लेकिन दो सब्जेक्ट को जोड़ने के लिए कोई कंजंक्शन तो चाहिए होती है, यहां पर नहीं है। तो इस सेंटेंस में वैसे आपको पता है कि ये माइन कटेगा, यहां पर माइन माई आएगा। अब लॉजिक मैं आपको दे रहा हूं कि क्यों माई आया। इन सारी तमाम चीजों से हमने देखा कि भाई दो सब्जेक्ट एक साथ नहीं आ सकते क्योंकि उनके बीच में कंजंक्शन नहीं है, यहाँ पर ये पोसेसिव प्रोनाउन बना के बैठे हो, इसका कोई मीनिंग नहीं बन रहा है। इन तमाम बातों से जाना ये माइन जो है ये गलत है। तो यहाँ पर आएगा क्या भाई, यहाँ पर आना था ये डॉग आपके सामने लिखा हुआ है, ये एक नाउन है, सीधा सीधा समझ रहे हो कि इस डॉग के ऊपर अधिकार जताना था, इसलिए माई लगाना है यहाँ पे। तो my dog is stronger than yours, तो ये होना था हमारे सामने इस सेंटेंस का सही करेक्शन। क्लियर हुआ? अब आगे आते हैं, अगला सेंटेंस लिखा हुआ है I can do anything with this car because it is my. यहां पर आते हैं कैन, कैन हो गया आपके सामने मोडाल्स, या फिर कहूं कि हेल्पिंग वर्ब, एक तरीके से मोडाल्स हेल्पिंग वर्ब के काम आ गए हमारे सामने। डू हो गया आपके सामने main verb, I can do anything, ये जो एनीथिंग है ये है आपके सामने ऑब्जेक्ट हो गया आपके सामने। क्लियर? विद जो है वो है प्रीपोजिशन, ये होगी प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद आते हैं प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट। तो कार है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, और दिस इसके ऊपर अधिकार जताने वाला, अधिकार जताने वाला डेमोन्स्ट्रेटिव, अधिकार नहीं सॉरी, इसकी तरफ इशारा करने वाला डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective, ये डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective हो गया। क्लियर हुआ? अब ये जो because है, ये जो because है ये है आपके सामने कंजंक्शन, ये because हो गया आपके सामने कंजंक्शन। इट, ये जो इट है ये है आपके सामने इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट, ये मैंने आपको करवाया था इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट क्या होता है, और इसके बाद रियल सब्जेक्ट आता है। ये जो माई है यहाँ पे ये रियल सब्जेक्ट बना हुआ है, लेकिन यहां पर आप देखेंगे ये तो माई ये एक Possessive Adjective है, और यहां पर ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, या फिर इसको ऐसे समझो ये रियल सब्जेक्ट का काम नहीं कर सकता। अब कईयों को ये समझ में ना आए कि सर हम इसको इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट ना माने, बेशक मत मानो, इट को तुम सब्जेक्ट मान लो, इज तुम्हारी मेन वर्ब होगी। अब जब भी बी की फॉर्म मेन वर्ब बनती है तो उसके बाद सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं, तो ये माई को तुम सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट मान लो। क्लियर हुआ? अब यहां पर ये Adjective है, और Adjective जो है वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम कर सकते हैं, ये चीज तो सही है, लेकिन भाई उसके अंदर सारे ही Adjective नहीं आते कि सारे के सारे ही Adjective जो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम करते हैं। क्लियर हुआ? अब यहां पर काफी सारे टीचर इसको ऐसे समझाते हैं कि जो माई है ये डिटर्मिनर है, और डिटर्मिनर जो वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम नहीं करता।
मैं ऐसे कहता हूं कि भाई ये जो माई जो है वो अकेला नहीं आ सकता, इसके बाद एक शब्द हमने को लिखना ही लिखना पड़ेगा, सीधी सी बात ये। अब यहां पर ये जो माई है ये कटेगा और यहां पर आएगा आपके सामने माइन। अब माइन क्यों आया? क्योंकि भाई कार की बात हो रही है, कार की रिपीटिशन भी रोकनी है, उसके ऊपर अधिकार भी जताना है, तो प्रोनाउन बैठा ना, ये जो प्रोनाउन पोसेसिव प्रोनाउन है ये अधिकार भी जता रहा है, प्रोनाउन होने के कारण ये रिपीटिशन भी रोक रहा है कार की, तो इसलिए यहां पर माइन आएगा। अब Adjective जो है यहां पर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का ये जो माई है वो काम नहीं कर सकता। और यहीं पर एक कॉन्सेप्ट आता है, खैर इस चीज का ध्यान रखना कि Possessive Adjective कभी भी सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम नहीं कर सकते। अब क्यों नहीं कर सकते, इसको टीचर्स ऐसे समझाते हैं कि भाई ऐसे समझ लो कि Adjective और डिटरमिनर के बीच में डिफरेंस। अब सबसे पहला जो डिफरेंस आता है Adjective और डिटरमिनर में कि जो Adjective होते हैं वो ग्रेडेबल होते हैं। ग्रेडेबल बोले तो कंपेयर कर सकते हैं ना, जैसे उनकी कंपैरेटिव डिग्री होती है स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्गेस्ट, स्ट्रॉन्गेस्ट, तो कंपेयर कर सकते हैं हम इसको। और जो डिटरमिनर होते हैं उसको वो हम कंपेयर नहीं कर सकते। सेकंड होता है इनको एडवर्ब क्वालिफाई कर सकती है, लेकिन जो डिटरमिनर होते हैं एडवर्ब कांट क्वालिफाई। अब ध्यान रखना, ये जो कांट मैंने कलर इसीलिए किया ताकि आपको ये ध्यान रहे। और यहां पर Adjective जो होते हैं कैन एक्ट एज कॉम्प्लीमेंट, वो कॉम्प्लीमेंट के तौर पे वो काम कर सकते हैं, लेकिन डिटरमिनर जो होते हैं वो कॉम्प्लीमेंट के तौर पे काम नहीं कर सकते। इसको भी कलरफुल किया है मैंने ताकि ये चीजें आपके ध्यान में रहे। इसमें एग्जाम्पल में अगर देखें तो ब्रेव, नाइस, इंटेलिजेंट, ये सारे क्या हैं आपके सामने Adjective हो गए। और यहां पर article, possessive adjective, demonstrative adjective, distributed adjective, ये क्या होते हैं, ये आपके सामने Determiners होते हैं। सीधी सी बात ये। अब यहां पर ये आपके सामने मैं करवा रहा हूं Possessive Adjective. Possessive Adjective जो है वो डिटरमिनर में आते हैं और डिटरमिनर जो है वो can not act as complement, वो कॉम्प्लीमेंट के तौर पे काम नहीं कर सकते, इसलिए हम उसको वहां पर माई की जगह पे हम उसको कॉम्प्लीमेंट के तौर पे काम नहीं कर सकते, तो माई की जगह पे क्या लगाया हमने, माइन लगाया। आप इसको ऐसे समझना चाहो तो ऐसे समझ लो, या फिर ऐसे समझो कि Adjective जो माई होता है Possessive Adjective, वो एक ऐसा वर्ड है वो अकेला नहीं आ सकता, उसके बाद हमें कोई ना कोई शब्द लगाना ही पड़ेगा। इसको ऐसे भी समझ लो। ये सब चीजें मैं इसलिए नहीं करा रहा हूं क्योंकि चीजें कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं, वैसे इसमें कुछ है नहीं, कुछ टीचर्स करवा रही हैं इसलिए मैंने भी करवा दिया ताकि ऐसा ना हो कि बच्चों को लगे कि हमारा कुछ छूट गया। तो उम्मीद करता हूं कि जो आपको जो पोसेसिव जो Adjective है ये छोटा सा कॉन्सेप्ट था, ये आपको समझ में आ गया होगा, और साथ ही साथ आपको Adjective vs Determiner क्या होते हैं ये भी समझ में आ गया होगा। तो वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा जिसमें आपको सभी वीडियोस की पीडीएफ मिलेगी, चाहे वो करंट अफेयर्स हो, चाहे वो इंग्लिश की हो, चाहे वो कॉन्स्टिट्यूशन की हो, कोई भी हो, उन सब की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम के चैनल पर प्रोवाइड करवाई जा रही है। वीडियो पसंद आ गई है, ज़्यादा ही पसंद आई है तो शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवारों के जो आपके रिलेटिव है उनके साथ, सभी के साथ, वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video.